हाई दोस्तों आप सभी दोस्तों का स्वागत है विकास सर के इस करन्ट अफिर के क्लास में और एक्जाम का लाइव यूटूब चैनल पर दोस्तों आज बात करेंगे 23-24 दिसंबर जनवरी 2023 के जितने भी महत्पुन करन्ट अफिर है उसको डिसकस करेंगे जो कि आपके आने बैसे वाजहे सबही एक्ज़ाम के लियर बहुत ही इंपोर्टन जाहाए प्री इफिलेंटेंट दूसरे बच्चों से बहुत आगहरे लिगे जाए ऐसे होते हैं जो एक्जाम जब नोटिफिकेशन आता है तब उसके बाद भी जब एड्मिट कर वगरा आ जाता है तब पढ़ना चाहते हैं और स्टार्ट करते और फिर सोचते हैं उस बीच में 6-8 महिने का करेंट अफेर कर दे जो कि पॉसिबल नहीं है किसी भी हार क्योंकि डेजी के कम से 6 महिने का 10-15-20 दिनों में करना मुश्किल नहीं मुश्किल काम है बहुत ज़्यादा तो अगर आप रेगुलर बेसे पर करते रहता है तो आपके लिए रहेगा और दूसरों स्टुडेंट से बहुत आगे रेखे जाए तो आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है डेजी क् सब्सक्राइब करेंगे उससे पैसे वीडियो स्टार्ट करने से आपको बता दें दोस्तों एक्जाम कार्ट की तरफ से आपके लिए देखे आया गया यहाँ रैपेट से नाम का छे बुक लांच किया गया जिसमें छे बुक का कॉंबो होता है अर्थ वेवस्था राज वेवस्था विग्यान और प्रॉद्दयोगी की इतिहास साइंस एंड भूगोल और पड़ियावड़न यानि छे सभी सब्जेक्ट जीके जिए इसके जितने भी इंपोर्टेंट टॉपिक है सब्जेक्ट है सभी को इसमें कवर किया गया है इस बुक की हेल्प से आप बहुत कम टाइम में एक से दो महिने के अंदर अंदर आप बहुत अच्छे त्यारी कर सकते हैं तो अगर आप बाइक करना चाहते हैं ज़रूरी नहीं है कि आप सारे आपको नीड की उपर है कि आप कितना बुक्स बाइक कर सकते हैं अगर आप बाइक करना चाहते हैं तो हमारे वेब साइट वगर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है एक्जाम का डॉट इन और विकास 10 का कोड यूज करने से आपको 10% का डिसकॉंट मिल जाएगा अभ आप चाहें तो बाइक कर सकते हैं लिंक वगर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है ठीक है तो चलिए आज के शेशन जो है उसको में स्टार्ट करते हैं आज का प्रस्ण है दोस्तों आज ही में आठ में भारतिय अंतरास्टे विज्ञान महोसब आई आएस एफ विज्ञानिका का आजन कहां किया गया है यानि कि किस शहर में किया गया है ऑप्शन ए है जैपूर में किया गया है भोपाल में किया गया है पत्ना में किया गया है या फिर मुंबई में किया गय इसका जो आवजन किया गिया है इसका कहां पर क्या गया बहुपाल में किया गया याद रखना दोस्तों इसका जो एडिशन है एट से नमर का वह भी इंपोर्टेंट है कि बताइए 2023 में भारते अंतरास्टिय विज्ञान महुत्तब का कौन सा संस्क्रण भूपाल में आउजित किया गया तो याद रखना कौन सा संस्क्रण है आठमा संस्क्रण है चपते और संस्क्रण हो शक्रण के बहु भारते अंतरास्टे विज्ञान महुत्सब इस भूपाल में विज्ञानिका का आउजिं किया गया है विग्यानिका का आजन विग्यान का काबे बहु भाषा विग्यानिक साहित विग्यान नाटक एवम लोक कला के माध्यम से विग्यान को बढ़ावा देना है इन सारे तरीकों से विग्यान काब्री के थुरू या कह सकते हैं विग्यान काब्री के द्वारा बहुँ भाशा के द्वारा ग्यानिक साहिति के द्वारा विग्यान नाटक एबं लोक कला इन तरीकों से विग्यान के बढ़ावा देने के उद्देशे से इसका आजन किया गय नेक्स्ट कोश्चन है दूसरे नमबर का थाधी में किस राज्य में रास्टिय एड्स नियंत्रन संगठन ने मानव की सबसे बड़ी लाज रीवन की स्रिंखला बनाई है एड्स का जो सिंबोल कह सकते हैं कुछ इस तरह से हैं या इस तरह से कि तो इसके जो सब मानभ का दो की जब से बड़ी मानभ के द्वारा बनाएगा जो 3-1 है एक हो जो सिम्बोल है क्या है डे्टीटरी डिवण है कि दर लीबन है एक जो सिंबोल है तो उसके लिए मानभ के दवारा बनाएगा थे कहां पर बनाएगे था option अ ओरिसा में राजस्थान में जारकंड में और करनाटा तो option आ इसका right answer होगा जोगा और में और जोगा navnäsन में और तो 30 जो अगर पर याँ अधकि बात करें दोस्तों तो जोड़ीशा के कहां पर क्या गयाए था कलिंगा यो में के रिंगा युनिवर्शिटे में किया गया था optionهم सिंकराइट 58 आंसर ओरीशा गंषिर संदरां के अधिक जर्फाना है को बठाना है लोगों तक जाता से ज्याड़ा लोगों तक इस को फैलाना है जागरुपता को उसी को यह वही इसका उद्देश्च था मकसद था राष्ट्य एड्स नियंद्रन काड़ेकर्ण के तहत हाल हाल के सक्ष के हाल के साक्ष के अनुसार और इसा में 0.14% के व्यस्क प्रसार के साथ राज्य में कम HIV प्रसार है बहुत कम है के मुखमंत्री है नविन पतनायक है और राजपाल जो है गनेशी दाल ओरिशा के राजपाल है तीसरा प्रस्ट है हाल ही में राष्टे आपदार प्रती क्रिया बल एंडी आरफ ने किस तिथी को अपना आठारवा स्थापन दिवस मनाया है ऑप्षान ए है 19 जन्वरी ऑप्षण भी है 17 जन्वरी ऑफशन सी है 17 जन्वरी ऑर all ऑप्षण डी है वेशी जन sm Rach कशरा थाश्वर क्या होता है दोस्तों दिजास्टेट MIN ॐजास्टर रिस्पॉंस फोर्स इसका फुल्फार्म होता है एंडी आरेफ का अस्थापना दिवस प्रतेग वर्स 19 जन्वरी को मनाया जाता है इसका गठन आपदा प्रवंधन अधिनियम 2005 के तहट वर्स 2006 में किया गयता दोनों में इसका गठन है आपदा प्रवंधन अधिनियम यानि कि आपदा प्रवंधन एक्ट का 2005 का और अस्थापना कब हुआ 2006 में किया गयता यह देश के आपदा प्रवंधन और आपदा जो कोखिम न्यूनी करन के लिए सामुदारिक जागरूपता में महत्पुर्ण भूविंग का भी निभाता है एंडी आरफ में वर्तवान में 12 बटालजन है टोटल 12 बटालजन है किसके एंडी आरफ के और यह बटालजन भेदता प्रवाल के अधार सोज़ा विभिन अस्थान है करें डिए तो यहां गईबाल जिआ हिक्त effπει nucट फ्रावरर सो किसराजय में जीति क्या गया का जिकत एग्री हो टी कर्शिव है बटालजन अर्टार जो है कि जाड़ी कर दर दूस्तों एक फोलीकट में अणरठडेशि नहीं को जो तमिलनाडु एंड आंधरा परदेश को connect करती है लेकर यह पुलीकट रेक है और यह क्योंसा है कालीकट फ्लावर फ्लावर शो किसके दौरा कलीकट एगरी हॉटी कल्चर सोसाइटी दौरा कंडक्ट किया गया था और्गनाइज किया गया था ऑप्शन डी का राइट आंसर हो आज़न किया गय था किसे का जाता है तो किसे का झा आजाता है है क्या कर फूलों की घाटी किसे का जाता है उत्राक्षंड को का जा जाता है केरल के वन और वन जीव मंत्री एके ससिंद्रन पुष्प प्रदर्शनी का उद्गाटन करेंगे यहां उत्सम विभिम विदेशी फुलो और पतेदार पौधों, सबजीयों और फलों की प्रजातियों का प्रदर्शन करेंगा इसमें बहुत सारी विदेशी फुलो को शोक किया जाएगा, दिखाया जाएगा, पत्तेदार पौधों को दिखाया जाएगा, सबजीयों को दिखाया जाएगा और फलों की प्रजातियों, इन सभी चीजों के जो प्रजातियों है, इसमें दिखाया जाएगा केरल के मुखमंत्री की बात कर पिंडराई विजिन है और राज़ेपाल जो है आरिफ मुहम्मद खान केरल के राज़ेपाल है पाजमा प्रस्ण का है हाधी में किस देश इनके नेतर विश्चे से डॉक्टर सैंडूक रूइत 2021-22 का बहरीन का ISA पुरुषकार जीता है किस देश के जो नेतर विश्चे सग्य है जिनका नाम क्या है डॉक्टर सैंडूक रूइत उन्होंने 2021-22 का बहरीन का ISA पुरुषकार जीता है या उनको दिया गया है option A है France, option B है Japan, option C है नेपाल और option D है चाइना नेपाल इसका correct answer होगा नेपाल नेपाल के जो है डॉक्टर सैंडूक रूइत इन्होंने बहरीन 2021-22 का ISA पुरुषकार जीता है हिमालियन मोतियविंद परियोजना के सहसल स्थापक और प्रख्यात नेपाली नेतरे रोग विशेशक डॉक्टर सैंडूक रूइत नाम याद रखना कंट्री याद रखना दोनों बहुत ही इंपोर्टेंट है नेम और कंट्री दोनों ही बहुत इंपोर्टेंट है तो सैंडूक रूइत ने जनवड़ी मानवता की शेवा के लिए आई एस ए पुरुषकार 2021 जीता है कई लोगों की आँखों की रोश्णी बचाने के लिए उन्हें प्यार से गॉर्ड ऑफ साइट कहा जाता है तो बहुत इंपोर्टेंट कॉस्चन बनता है कि गॉर्ड ऑफ साइट किसे कहा जाता है करन्ट अप तो याद रखना गॉर्ड ऑफ साइट जो है किसे कहा जाता है डॉक्टर सैंडुक रूइट का और यह कहां से हैं तो नेपाल से रहे हैं इनको कौन सा अवर्ड मिला है तो बहरीन का ISA अवर्ड मिला है 2021 का मिला है किसे लोगों की मानब्ता की सेवा के इनको दिया गया थी वह पद्रश्री पुरुषकार भूटान के नेशनल ओडर ऑफ मेरिट और रह्मन मैक्सेस से पुरुषकार के प्राप्त करता भी है इनको जो है पद्रश्री पुरुषकार भूटान के जो नेशनल ओडर ऑफ मेरिट का पुरुषकार है और साथ ही रह्मन मैक्सेसी का जो अवर्ड है वो भी इनको प्राप्त है मतर्ब दिया गया है तो 2019 में एसियन और गेम चेंजर अवर्ड से सम्मानित किया गया आजकर यह भी कुष्चन पूछता है इनसे अगर कोई ची पूछा जा सकता है नेपाल का जो प्रधान मंत्री है पुस्पकम दहाल यहां के प्रधान मंत्री है जिन्हें प्रचंड के नाम से भी जानते हैं अभी इनकी इन्होंने शपत लिया है और राश्टपती हो जो है विद्दादवी भंडारी यहां के राश्टपती है नेपा काटमांडू में हेड़कॉर्टर किसका है सार्क का सार्क का हेड़कॉर्टर है काटमांडू में इसका फुलफर्म होता है इसका फुलफर्म होता है इसका फुलफर्म होता है आज ही में किसराज के कांगेर नेशनल पार्क में नारंगी रंग का दूरदब चमगादर दिखा है। आज ही में किसराज के जो कि नेशनल पार्क है जिनका नाम है जिसका कांगेर नेशनल पार्क है। इसमें नारंगी रंग का दुरदब चमगादर दिखा है बैट दिखा है और इंज कदर का ओप्शन ए है 36 गड़ ऑप्शन बी है तमिल नाडू ऑप्शन सी है आंधर प्रदेश और ऑप्शन डी है और नाचर प्रदेश तो दोस्तों 36 गड़ जो है इसका राइट आंसर होग क्योंकि यहां पर यह मिला किया है नारंगी रंग का दुरसब चमगादर है वो मिला है कहां पर कांगेड नेशनल पार्क और कांगेड नेशनल पार्क जो है कहां पर है 36 गड़ में ठीक चांट्टिस गड़ बस्तर में कांगर घाटी रास्टे उध्यान के पराजी बोडाल गौ में पैंटेड बैट के नाम से जाने वाज़ जाना जाने वाज़ एक दुर्जब नारंगी रंग का चमगादर देखा गया है इस नारंगी रंग के चमगादर का जो वैग्यानिक नाम है कैरी वोजा पिक कि इस प्रजाती को विश्व अस्तर पर जुपद प्राई की स्रेशनी में रखा गया है यहां ने प्रजाती आमतर पर बांगदेश ब्रुनैय बर्मां कमबोडिया चीन इंडोनेशय थाएंड और वियतनाम में पाई जाती है यह नारंगी रंग का चमगादर पाया जाता ह तो इसे दोनों राज़ेपाज हमेशा याद रखना कई बारी जाम में पूछा जाता है विस्त व्रथिक मंच वर्ड एकोनोमिक फोरम है वर्ड एकोनोमिक फोरम वर्ड एकोनोमिक फोरम डब़ो एफ टिक जो हैट्वाटर कहां पर इसका सुट्जर जनद कहां पे है वर्ड एक्वर्म का हेड़काटर कहां पे है सुट्जर्जर्जन में है तो वर्ड एकोनोमिक फॉर्म ने जन्वरी 2023 में दोस्तो भारत के किस सहर को अस्त सेवा ध्यां से सुना स्वास्त सेवा और जीवे usters59 पर केंदर चौती ओलर ग्रांटी के अस्थारापित करने के चुना है यह जाप्स ऑफ्सन में जैपूर, ऑप्सिन भी है है हैधराबाद, ऐप्सिन सी है पतना अड ऑप्शन डी मुमबे तो राइट जो ऑनसर होगा इसका, ऑप्सिन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा हैधराबाद, हैधराबाद में दोस्तों वर्ड जल्दी वर्ड एकॉनॉमिक फोर्म ने को हैद्रावाद को हैद्रावाद तेजंगा नामे की कैपिटल है विश्व आर्थिक मंच वर्ड एकोनोमिक फोरम ने जनवरी 2023 में हैद्रावाद को स्वास्त सेवा और जीव विग्यान पर केंद्रित चौथी ओद्योगी क्रांती केंद्र अस्थापित करने के लिए चुना किसको हैद्रावाद को छौथा और दिखेमकर ने पर किर रहा और और जीवन विग्यान पर केंद्रित को किस स्वास्त के देखेमकर में और जीवन विगन पर केंद्रित होगा सी फोर आयार जो है दोस्तों तेजंगाना फोरूम के चौत है और दियो की करांती नेटवर्क में शामिल होने वाजा कौन सा अठार्मा केंद्र है एटीन केंद्र विश्व आर्थिक मंच का जो मुख्याद है कहां पर है शुर्जर्जन में है और इसका जो अध्यक्ष है जितने भी आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग वीडियो को लाइक कर दे और अभी जैसे कि मैं अपडेट नहीं कर पाता हूं वगरा में तो आप सभी लोग आजाई के लिए कभी दिन में जब भी वह से हमारे टाइमिंग जो है फोर पीम का होता है करेंट फिर भी कभी कभार लेट हो जाता है तो आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप एक बाद चैनल को विजिट करते रहिए क्या रहा कीजिए दिन में कभी भी आपको यह नोटिफिकेशन देख जाएगा या फिर नोटिफिकेशन जितने भी लोग देख रहे हैं सभी जोग चैनल के नोटिफिकेशन बेज आउन कर दे ताकि जब वीडियो अप्लोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और अगर कोई नए दोस्त है चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना और शेर भी आप कर सकते हो अपने दोस्तों से अगर आपको सेशन प्संद आयए तो यह तीन चीज़ कर सकते हो और को दोस्त नए है तो अभी सब्सक्राइब कर देजी आपको करेंट अफिर मिले का साथ ही जल्दी है और भी क्लासे से प्रदेश की पहली भारतिय अमेरीकी लेटिनेंट गवर्नर बनी है। केंदर सासित प्रदेश में होते हैं गवर्णर एलजी लाटिनेंट गवर्णर वैसे तो हमार जो स्टेट है उसको आप पता होगा क्या होता है राज्यपाल होता है जो योटी होता है केंदर सासित प्रदेश होता है उसमें क्या होता है उपर राज्यपाल होता है कई लोग य आप्षार के द्वारा किया जाता है और उपराजेपाल कीुक्ति भी प्रेसेडेंट ते द्वारा किया जाता है तो इसका जो आंसर है option A इसका right answer है मेरीजेड मैरीजेंट अरुना मिल्र जो 19 जनुवरी दोहेजर ताइस को मैरीजेंट यू से राज्य में लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में सपत लेने वाजी पहली भारती अमेरिकी राजनितिक बन गई है जो अरुना मिलर है लेफ्टिनेंट गवर्नर के मैरिलेंट के रूप में सपत लेने वाजी भारती अमेरिकी महिदा राजनितिक बन गई है वह मेरिलेंड हाॉस की पुल्व प्रतिनिधी है और मेरिलेंड राजी की दस वी Лेँटिनेन्ट गवर्णर होगी और फस्ट जो है भारतिय अमेरिकी होगी जब कि नए गवरणर वेस्जमूर मैरिलेंट के 63वे गवरणर राजजी के पहले और देश के एकमात्र वर्तमान और श्वेत मोख्य कारकारी अधिकारी बने हैं मैरिलेंट की जो कैपिटल है अना पोलिस मैरिलेंट की कैपिटल है प्रावा प्रश्ण है हाधी में किस देश ने होकी विश्यकप इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है हाधी में किस देश ने दोस्तो होकी विश्यकप की विश्यकप इतिहास की अब तक की जो सबसे बड़ी जीत दर्ज की है option a है और ₚ निधर जरन उसको इसको बता करन चीज को कहा राए कि अ रिखेल के 14 जिरो से हराया है इसमें नीदरजन के दो ऐसे हैं जिसनोंने हैट्रिक लगाई है दो है इससे पहले जो यह रिकॉर्ड किसके नाम था तो ऑस्टेजर के नाम था उस्टेजर ने बारद जीरो से हराय था तो नीदरजन ने फोटी जीरो से हराया है किसको चीजी को और यह होकी विस्टू की विस्टू कप मैच की अब तक की सबसे बड़ी जीत है इसी कंट्र के द्वारा इससे पहले ऑस्टेजर नहीं था बारद जीरो से और नीदरजन के अभी दो और नीदरजन ने क्वालिफाई कर दे है किसके लिए क्वाटर फाइनर के लिए और पहले दक्षिन आफ्रीका के किसाफ होकी विस्टू कप मैच में जीत के सबसे बड़े अंतर बारद जीरो से रिकॉर्ट बनाया था इससे पहले ऑस्टेजर जो है दोस्तों दक्षिन यान कि नीदरजन ने 14 के अंतर जीता है अंतर से जीता है 14 गोलिए नीदरजन के जिप जॉंसें और थियरी ब्रिंक मैंने मैच में हैट रिक लगाई यह नों लें दोनों ने इस मैच में हैट रिक लगाई है ठीक किस देश के क्रिकेटर है हासी मामलाद जिन्होंने क्रिकेट के सभी प्राडविपो से सन्यास की घोशना किया है option A है दक्षिन आफ्रीका, option B है इंगलेंड, option C है नियुजिलेंड and option D है उस्टेज तो राइट जो आफ्रीका के बहुत बड़ेर है इन्होंने लगभग कह सकते हैं कि पेस्ट मैच वगरा में 9000 से करीब 9000 बनाए है और टोटल अगर देखें तो 18000 बनाए है जोकी सेकेंड वजबाज है सौथ आफ्रीका के तरफ से जिन्होंने इतना ज़्यादा स्कोर किया हुआ है इससे पहले जैक कैलेस है जैक कैलिस है जो सबसे ज़्यादा रन बनाया है दक्षिन आफ्रीका की तरफ उसके बाद हासी मामदा का नम बनाता है हासी मामदा दक्षिन आफ्रीका के अब तक के दूसरे सबसे अधिक टेस्ट रन इसको रन लगभग 9000 से ज़्यादा रन बनाया है हासीम आमदा ने 18 जन्वरी 2023 को क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास की गोशना किया है उन्होंने जैकस कैलिस के पहजे अस्थान के बाद 124 टेस्ट में 9,282 या 9,000 से जादा 9,000 प्रसरन बनाए है साथ ही 27 एक दिवस्की सतक लगाए 27 ODA सेंचुरी लगाए है और दक्षिन आफरीका के लिए सभी प्रारूपों में कुल 18,672 रन बनाए है वह टेस्ट किर्केट में 13 सतक बनाने वाजा पहले और एक मात्र दक्षिन आफरीकी खिलारी टेस्ट किर्केट में 13 सतक लगाने वाजा पहला बल्दे बाद से कौन हासीम आमला और दक्षिन आफरीका के लिए भी एक मात्र खिलारी है जिन्हें टेस्ट क्रिकेट में तीरा सतक लगाए है तो नाम होका उनका दक्षिन हासीम आमला ओप्षिन नेक्स्ट कोचन है 11 नमर का हाल ही में दिल्दी विधान सभा ने दिल्दी जल बोड के लिए कितने करोर रूपे के पूरक अनुदान की मंजोडी दिया है जिससे की यमुना नदी को यमुना नदी की सफाई के लिए ओप्षिन ए है एक हजार अठाइस करोर नौसो करोर बारा सो करोर या फिर ग्यारा सो करोर तो दिल्दी जल बोड ने जो है दोस्तों यमुना नदी की सफाई के लिए कितने करोर दिया है तो प्रदूषन नियंत्र सर मीति के अनुसार दिल्दी में यमुना नदी में प्रदूषन पिछले आथ वर्षो में दो गोना हो गया है दिल्जी प्रदूशन नियंतरन समीती के अनुसार जो है दिल्जी में यमुना न दीमेचु प्रदूशन है पॉजिशन है पिछले आठ वर्सों में दोगुना हो गया दिल्जी में प्रवेश करने पर यमुना की जैविक ऑक्सीजन मांग बी ओटू होता है और दिल्जी से निकलने पर यह चपन हो जाती है देजी के उपराज पाल जो है कौन है विने सक्षेना देजी के उपराज पाल है और ये जो है देजी के उपराज पाल ये अभी-भी SSC GD एक्जाम में पूछा गया है जो मेरी किलास को डेगुदर फौलो करते डेफिनेटि उन्होंने किया होगा अगर उनके सिफ्ट में आया होगा तो वार्मा प्रदाश्चन है हाद ही में किस राजी के में राजी के उच्छ शिक्षा विभाग के ताहत सभी संस्थानों में सभी मेर है छात्रों को मासिग धर्म और मातरत अवकास दिया जाएगा तो किस राजी ने यह फैसल एड़ा तो रैट जो Ansner है दोस्तो आप्शन डी ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा काउने केरदा ने दोस्तो है सभी संस्थानों में सभी महिजा चात्रों को मासिक धर्म और मातित अवकास दिया जाने की घोशने क्या है देश का पहला अगर केज़से बात आये तो बात करते हैं देश से देश का जो पहला है इंडिया जो फस्ट कारवन ड्यूंट्रल फॉर्म किस स्टेड ने घोशने किया था केर्जा नहीं किया था कि देश का पैजा का निविट्रल फॉर्म जो है सीड का पर घोशने किया था केर्जा में किया गया था किरा सरकार ने सभी राज्य विश्व विद्या ضव्लभ में मारजिक धर्म की छुट्टी की अनुमत्य दिये है। केरव ने घोजना की कि राजिका उच्छ शिक्षा विभाग के ताहत सभी संस्थानों में सभी महिदा छात्रों को माशिक धर्म और मात्रित अवकास दिया जाने की घोजना किया इस देश में इस तरह की पहली पहल बता जाला है यह फर्स्ट स्टेट है जो इस चीज को इस इनिसियेट को रॉंज किया है अठाड़ा वर्ष की आयो पुरी कर चुकी छात्रा को अधिक्तम 60 दिन का मात्रित अवकास स्विक्रित किया जाएगा को मात्रित अवकास मैक्सिमम 60 डेज दिया जाएगा इससे पहले कोचिन उनिवर्सिटी ने इस तरफ की छुट्टी दिये देना स्टार्ट किया था केरल के जो मुखमंत्री है पिंडाई विजीन है और राज़िपाल कौन है आरिफ मुहम्मद खान इसके राज़िपाल है केरल के थारटीन मंट प्रेス्ट है हाल ही में किस आयाटी ने भारत का सवदेसी मूबाइल ऑप्रेटिंग सिस्टम भार ।ो ओस को विक्षित किया है कॉन से इयैं है जिसने भारत के पाईल स्वदेसी ओप्रेटिंग सिस्टम आप रेटिंग होगा वह surely native लेनक्स ओधंग जैसे एपल वगरा के लिए iOS होता है मोबाइल के लिए Android होता है तो यह जो भार OS हो यह मोबाइल के लिए है यह मोबाइल के लिए है बाहर OS जिसका नाम है तो किस आय यह थी ने इसको डिस्कों डब्लब किया है option A, मदरास, IIT मदरास, IIT मुंबई, IIT गोहर्टी या फिर IIT देजिन है तो right answer जो होगा option number A, इसका right answer हो जाएगा IIT मदरास के जो incubation center है उन्होंने उसने यानि कि स्वधेशी mobile operating system भार OS को विक्षित किया है IIT मदरास right answer होगा भार OS भारत का स्वधेशी mobile operating system विक्षित किया गया है इसे IIT मदरास incubated firm GEND के operations private limited द्वारा विक्षित किया गया है यह software वानेचिक of the self handset पर install किया जा सकता है और इस संगठन यह संगठन विशिस private app store services pass जिसको इसका full form है short form है पास से विश्वसनी apps तक पहुँच प्रदान करता है और इसमें जो no default apps होती है इसमें no default apps भी होती है इसमें native over the air nota update होता है जो करनों को सुरक्षित रखने में मदद करता है डिवाइस को सेफ रखने सुरक्षित रखने के लिए लोटा भी इसमें updated है उसके थुरू डिवाइस को यानि मुबाइल फोन को सुरक्षित रखा जा सकता है किस शहर में एक दिवसी इंडिया कोड चेन को उरुजन किया गया है एक दीवसी एंडिया कोर्ड चेन कॉनक्रिब का आजन नई देजी में किया गया है। क्रिशी मंत्राजे कौन है नरेंदर सिंग तोमर नरेंदर सिंग तोमर क्रिशी मंत्राजे हैं तो क्रिशी मंत्राज ने PhD Chamber of Commerce and Industry और National Center for Code Chain Development के सहयोग से नई दिजी में 19 जन्वरी 2023 को कॉन्क्रेब का आजन किया था कॉन्क्रेब का उदे सभी हित धार्कों को एक साजा मंच एक साथ जाना था और इस दोरान बागवानी क्लस्टर विकास कारिकरम के तहत उत्पाद विस्स्ट बागवानी क्लस्टरों को स्विक्रिती प्रदान की गई थी तो कहां पर किया गए था आउजन नई देजी में आउजन किया गए था सब्सक्राइब करेंगे और अगर कोई चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देजीगा वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मेलते नहीं है साथ यह बता दे एक्जाम कार्ड के जो आपके लिए घरंवरी मन्त का आप ले सकते हैं उन दोस्तों के लिए हैं जिनको पढ़ना पसंद नहीं है यह वीडियो बगर नहीं होता है तो फीडियद से रीट नहीं होता है तो वह हमारे इस बुक के थूरू रीविजिन कर सकते हैं इसमें टॉपिक वाइस बागा है शुक्ष में यह इन्ष दिया गया है सब była गए है इधा मैं सबếu क्या कि डिटेल था कोलाकान टाफर का सब कुल डिस्कूस कर चुक हैं मिलेंगे कल के वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक केर